BSP के नौ बागी और पार्टी से निष्कासित विधायकों ने समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav से मिलने पहुंचे, मुलाकात करने पहुंचे। दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव को लेकर चर्चा की, क्या बात हुई और इस मुलाकात के मायने क्या हैं, वो आपको अपनी इस रिपोर्ट के जरिए समझाते हैं।
Uttar Pradesh में दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव के लिए आठ महीनों से कम का समय बचा है। ऐसे में राजनीतिक खेमेबाजी और गुटबाजी भी खुलकर सामने आने लगी है। और सबसे बड़ा राजनीतिक घटनाक्रम लखनऊ में हुआ, जहां पर BSP के नौ बागी और पार्टी से निष्कासित विधायकों ने समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav से मुलाकात की। इस मुलाकात में दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव को लेकर चर्चा की गई। मुलाकात के बाद नेताओं ने कहा कि BSP से निष्कासित नेताओं को सपा में लाएंगे। पहले आपको बताते हैं कि कौन से BSP के बागी विधायकों ने अखिलेश से मुलाकात की है। असलम राइनी, असलम चौधरी, मुश्तबा सिद्दीकी, हाकिम लाल बिंद, हरगोविंद भार्गव, सुषमा पटेल, रामवीर उपाध्याय, वंदना सिंह, अनिल सिंह। बसपा के बागी विधायक असलम राइनी ने Akhilesh Yadav से मुलाकात के बाद कहा कि उन्हें मायावती से शिकायत नहीं, सतीश मिश्रा से है और BSP के और विधायक साथ आते हैं तो वो पार्टी बनाएंगे।
हमारे ग्यारह विधायक जो साथ में हैं, अब हमारे विधानमंडल दल के नेता माननीय लालजी वर्मा जी भी बाहर के रास्ते में हैं, उनके पास भी अब कोई पार्टी नहीं बची है। लेकिन आपके चैनल के माध्यम से नियमानुसार अकॉर्डिंग टू रूल जब तक बारह विधायक नहीं होते हैं, जब तक हम लोग कोई दल नहीं बना सकते हैं। हम लोग एक दल बनाने जा रहे हैं।
वहीं BSP के बागी एम एल ए मुश्तबा सिद्दीकी ने माना कि सात विधायकों ने अखिलेश से मुलाकात की है और वो चाहते हैं कि मायावती उनका पार्टी से निलंबन वापस ले ले।
अभी हम लोग इंतज़ार में हैं कि बहन जी ने जो हम लोग निलंबित किया है, निलंबन वापस ले लें और फिर उसके बाद हम लोग सोचते हैं कि हम लोग बसपा में टिकट मिलेगा नहीं मिलेगा। लेकिन अब जब तक निलंबन वापस नहीं लेती हैं, अगर निष्कासित कर देती हैं, तब हम सोचेंगे किस पार्टी में जाना है।
एक तरफ बसपा के बागी विधायक दो हज़ार बाईस से पहले जोड़ तोड़ करने में जुटे हुए हैं, तो वहीं आइए अब आपको बताते हैं कि मायावती के पास इस समय कितने विधायक हैं और कितने पार्टी से निष्कासित चल रहे हैं।
दो हज़ार सत्रह में BSP के उन्नीस विधायक जीते। एम एल सी चुनाव में नौ विधायक बागी हुए। दो विधायकों को पार्टी से निकाला गया। मौजूदा समय में BSP के पास आठ विधायक हैं। दो हज़ार बाईस से पहले अगर एक बार फिर से BSP को पूरी मजबूती के साथ बीजेपी और समाजवादी पार्टी का मुकाबला करना है तो उसे पहले अपने घर की फूट को दुरुस्त करना होगा। पार्टी से लेकर संगठन तक कहां चूक हो रही है उसे सुधारना होगा, वरना जिस तरह से पार्टी का साथ छोड़ छोड़ कर नेता दूसरे दलों में जा रहे हैं, उसका जनता और पार्टी के समर्थकों में जो संदेश जा रहा है वो भी बसपा के वोट बैंक पर कड़ी चोट पहुंचा सकता है। स्पेशल रिपोर्ट, Bharat Samachar.
और सीमाब नकवी इस खबर पर हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। जिस तरह से बसपा के नौ विधायकों की आज मुलाकात हुई है, सीमाब, मैं ये जानना आपसे चाहता हूं कि जितने भी विधायक हैं जब वो कैमरे के सामने आते हैं तो कहते हैं कि अगर मायावती निलंबन वापस ले लेती हैं तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो ठीक होने का इंतजार वो विक्रमादित्य मार्ग से कर रहे हैं, जाके दूसरे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिल रहे हैं। ये तो वही बात हो गई जब एम एल सी चुनाव में यही विधायक कहते थे कि मैं अपनी गाड़ी पहचान नहीं पाया और दूसरी गाड़ी से विक्रमादित्य मार्ग पहुंच गया। इनका उद्देश्य क्या है इन नौ विधायकों का?
देखिए, स्थिति साफ है कि समाजवादी पार्टी के संपर्क में ये सारे के सारे विधायक पहले से हैं। लालजी वर्मा और रामअचल राजभर की अगर बात छोड़ दी जाए, अभी ये विधायक जो है वो Akhilesh Yadav के संपर्क में ज़रूर हैं, लेकिन अभी इन्होंने अपना मुंह नहीं खोला है किसी भी तरह से मायावती को लेकर या सतीश चंद्र मिश्रा को लेकर और या नहीं तो Akhilesh Yadav को लेकर। लेकिन जो दूसरे विधायक हैं, ये इन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा है कि हम Akhilesh Yadav से मुलाकात करते हैं, हमारी औपचारिक मुलाकात है। और ये पहली मुलाकात नहीं थी, इससे पहले भी जब राज्यसभा के चुनाव हुए थे और जो Bahujan Samaj Party का कैंडिडेट था उसको जो है वो हराने के लिए इन लोगों ने वहां पर जाकर नामांकन प्रक्रिया में बाधा भी डाली थी और साफ तौर पर यह हलफनामा दिया था कि जिन समर्थकों के और जिन आवेदकों के इसमें हस्ताक्षर हैं वो हम लोगों के हस्ताक्षर नहीं है, फर्जी हस्ताक्षर है विधायकों के। तो इस तरह का वहां हलफनामा जाकर दे के आए थे। उसके बाद से ही हलचल मची थी और आज Akhilesh Yadav से ये लोग मिलने पहुंचे हैं। जाहिर है दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव जो है वो नजदीक है और ऐसे में क्योंकि इन लोगों को मालूम है कि अब मायावती की पार्टी में इनका कोई ठिकाना नहीं होने वाला है। और तमाम विधायक, अनिल सिंह की बात करें तो वो बहुत पहले पार्टी से अलग हो गए थे, उनको निलंबित कर दिया गया था पार्टी से।
हाँ, ये इसलिए मायावती की बात करते हैं कि हमारा निलंबन ना हो, निष्कासन हो जाए, फलाना हो जाए, तो ये इस तरह की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इनको मालूम है कि अभी आठ महीने ये विधायक हैं। अगर ये पार्टी से खुद से छोड़कर चले जाते हैं तो जाहिर है कि कहीं ना कहीं इनकी विधायकी पे आंच आ जाएगी, तो इसलिए ये इस तरह की बातें सारे के सारे विधायक कर रहे हैं। हालांकि जो अब साफ स्थिति बन रही है वो यही स्थिति है कि Akhilesh Yadav के संपर्क में ये सारे के सारे विधायक हैं और दो हज़ार बाईस का जो चुनाव होगा वो Akhilesh Yadav की पार्टी से ही ये चुनाव लड़ेंगे ये लोग। और रही बात दूसरी तरफ, जो दूसरे नेता हैं वो इस बात को कह रहे हैं कि जो है वो हम अभी Akhilesh Yadav से मिले हैं, मायावती के साथ चले जाएंगे, या तमाम बातें जो कर रहे हैं ये सारी की सारी बातें बेईमानी बातें हैं। और जो विधायक नए नए दल बनाने की बात की है असलम राईनी ने आज, उसमें अकॉर्डिंग टू लॉ बारह विधायक इनके पास होने चाहिए और बारह विधायक अगर हो जाते हैं तो ये कि सब के सब जो है वो एक दल के तौर पे बना सकते हैं। फिलहाल जो निष्कासित और निलंबित किए गए हैं वो ग्यारह विधायक हो रहे हैं, उसमें लालजी वर्मा भी शामिल हैं। और लालजी वर्मा।
चलिए, बहुत शुक्रिया सीमा, आपने इतने विस्तार से जानकारी दी।